हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे BR vs SLK के बीच जो सीपीएल का 28वां मुकाबला आज शाम में खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर और खास करके करंट स्टैट्स के ऊपर, और बात करेंगे कौन से प्लेयर आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों पिछला मुकाबला इन दोनों के बीच कल खेला गया था, जिसमें मैंने आप लोग को बताया था कि SLK का परफॉर्मेंस इस सीजन बहुत ही शानदार है और वो मुकाबला जरूर जीतेगी, क्योंकि BR का परफॉर्मेंस मैंने आपको एनालिसिस में भी बताया था कि बहुत ही ख़राब है इस सीजन, और इनका जो रिसेंट का पिछले ईयर का भी है उसमें भी SLK जीती थी। और मैंने ये भी बताया था दोस्तों फैफ डुप्लेसिस को आप पर भरोसा जताए रखना है इनके ऊपर, और आपको ये मतलब ये आपको अच्छे खासे पॉइंट्स दिलाएंगे। और ग्रैंड लीग में दोस्तों हम लोग ने इनको कैप्टन ही बनाया हुआ था, बहुत ही अच्छी रैंक आई। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट एनालिसिस के ऊपर, उसके बाद Teams के ऊपर बात करेंगे। तो वार्नर पार्क में ये मुकाबला खेला जाएगा दोस्तों सेम ग्राउंड पर। अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट, जो कि बहुत ही शानदार निकल कर आ रही है और ये पूरी करंट पिच रिपोर्ट है। 27 मैच दोस्तों इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, जो टीम पहले बैटिंग की है 16 बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों 10 बार जीती है। रिसेंट के तीन मैचेस की बात की जाए तो एक मैच दोस्तों जो पिछला मैच हुआ इस ग्राउंड पर वो केवल चेस करते हुए टीम जीत कर आ रही है। बाकी मतलब मैचेस की बात की जाए तो जो टीम पहले बैटिंग की है वो जीती है। तो आपको यही अंदाज़ा लगाए रखना है कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी उनका जीतने का चांसेस दोस्तों 75% है। बात कर लेते हैं एवरेज स्कोर की, तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर लास्ट के तीन मैचेस में थोड़ा सा हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला और बैटिंग को फेवर कर रही थी दोस्तों इस ग्राउंड पर, मतलब बैटिंग को थोड़ा बहुत फेवर कर रही थी। तो आपको थोड़ा बहुत बैट्समैन पर भी ज़्यादा फोकस रखना है, जो कि आपको ऐसे बैट्समैन जो कि भरोसा है उनके ऊपर आपको और उन्हीं पर आपको दांव खेलना है। हाईएस्ट स्कोर की बात की जाए तो 255 है, लोएस्ट स्कोर बानवे रन है। स्कोरिंग पैटर्न देख सकते हैं कि डेढ़ सौ के नीचे 26 बार स्कोर बना है, लेकिन रिसेंट के तीन मैचेस में दोस्तों डेढ़ सौ का प्लस ही स्कोर गया था। और स्कोर बिटवीन 150 और 70 की बात करें तो 22 बार और 170 के प्लस दोस्तों यहाँ पर 6 बार स्कोर बन चुका है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के जो कि कौन से बॉलर को मदद मिल रही है। तो लास्ट के तीन मैचेस में दोस्तों फास्ट बॉलर बहुत ही शानदार बॉलिंग की है और 27 विकेट दोस्तों इन्होंने लिया है। और मैं आपको बताऊंगा कौन से ऐसे फास्ट बॉलर हैं जो कि आपको स्मॉल लीग में अच्छा खासा रैंक दिलाएंगे और कौन से ऐसे फास्ट बॉलर हैं जो ग्रैंड लीग आपको जिताएंगे। तो पूरी डिटेल में वो दोस्तों मैं बताऊंगा। और स्पिन बॉलर की बात किया तो 10 ही विकेट मिला है, तो आपको एक दो स्पिन बॉलर का जरूर रखना है, क्योंकि स्पिन बॉलर की बात की जाए तो दोस्तों पिछले मैच में बहुत ही शानदार बॉलिंग हुई है दोनों बॉलर की तरफ से, भले ही स्पिन बॉलर ने बॉलिंग ना किया हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों SLK और BR की हेड टू हेड कंपेरिजन की। तो जैसे मैंने आपको बोला था दोस्तों SLK पिछला मुकाबला जीतेगी, क्यों जीतेगी अभी मैं बता रहा हूँ। दोनों टीमों के बीच दोस्तों 17 मैच हुआ है, SLK 7 ही बार जीती है और BR 10 बार। तो यहाँ पर देख के लगता है कि BR का परफॉर्मेंस अच्छा है, लेकिन करंट सीजन और पिछले ईयर की बात की जाए तो इस सीजन पिछला मुकाबला SLK 14 run से जीत कर आ रही है और 2020 की बात की जाए तो दोनों का मुकाबला SLK जीती थी। अब बात कर लेते हैं करंट फॉर्म की, तो यहाँ पर SLK इस सीजन नौ मुकाबला खेली है जिसमें पांच मुकाबला जीती है और पॉइंट्स टेबल में अच्छे पोजीशन पर है। और बीआर की बात करें तो ये दोस्तों इस सीरीज में अब हार चुकी है, इनका लास्ट ही मैच है और कह सकते हैं कि ये पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे है और बहुत ही खराब परफॉर्मेंस है इनका। तो जहां तक मुझे लग रहा है कि ये मुकाबला एसएलके जीतने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि अगर ये मुकाबला एसएलके की टीम जीतती है तो इनका नेट रन रेट भी अच्छा हो जाएगा। बात कर लेते हैं एसएलके की क्या रहेगी यहाँ पर प्लेयर स्टैट्स और पूरे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो दोस्तों पिछले मैच में एसएलके ने बहुत ही ज़्यादा चेंजेस किया था और बीआर की टीम ने भी। तो दोस्तों कौन कौन से प्लेयर को आपको लेने चाहिए मैं पूरे बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जितने भी भाई लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे जितने भी मैं वीडियो अपलोड करूं, आपको पता है मैं हर वीडियो अपलोड करता हूं हर मैच से रिलेटेड, चाहे वो सीपीएल हो चाहे वो साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश जो भी मैच हो, साउथ अफ्रीका श्रीलंका या बांग्लादेश और कोई भी मैच हो, तो सारा वीडियो मैं अपलोड करता हूँ। तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा क्योंकि कभी कभी नोटिफिकेशन नहीं जाता है। और टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए और बस दोस्तों केवल बस वीडियो को केवल एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, बस मैं आप लोग के लिए इतना ही चाहता हूँ। बात करें दोस्तों एंड्रू फ्लेचर और फैफ डुप्लेसिस की ओपनिंग करते हैं एसएलके की तरफ से। और दोस्तों एंड्रू फ्लेचर पिछले मैच में भले ही जीरो रन बनाए हों, लेकिन फैफ डुप्लेसिस की बात की जाए तो इनको मैंने बताया था कि इन पर भरोसा जताना ये आपको बेस्ट पॉइंट दिलाएंगे और पिछले मैच में चौरासी रन भी बनाए हैं। तो एंड्रू फ्लेचर और फैफ डुप्लेसिस स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। एम डेल दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे क्योंकि लास्ट के मैचेस से दोस्तों बैटिंग इनको पहले भेजा जा रहा है। आर चेस जो सबसे बड़ा नाम निकल कर आ रहा है, जो पिछले मैच में पूरी तरह से फ्लॉप हो गए, तो इनके ऊपर आपको भरोसा जताए रखना है क्योंकि इनका पूरे सीजन का परफॉर्मेंस अच्छा है। एक मैच से आप किसी को जज नहीं कीजिएगा दोस्तों, तो पूरे सीजन में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं तो इन इनको आप स्मॉल लीग में कैप्टन ही बना सकते हैं। टीम डेविड एक तरह से कह सकते हैं एक की प्लेयर रहेंगे क्योंकि नीचे आके हर मैच में बहुत ही शानदार बॉलिंग बैटिंग कर रहे हैं, बॉलिंग तो नहीं करते हैं बैटिंग कर रहे हैं। केम पॉल को पिछले मैच में खिलाया गया था, डी वेजली को मतलब खिलाया गया भाई डी वेजी वेजी को खिलाया गया था पिछले मैच में, जो कि बॉलिंग से पाँच विकेट बैटिंग से सत्रह रन बनाए थे। तो आपको लो ऑर्डर के बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस नहीं देना है, Faf du Plessis, Tim David, R Chase और एंड्रू फ्लेचर इन्हीं पर ज़्यादा फोकस देना है। और जो बाकी प्लेयर्स है दोस्तों वो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात की जाए तो डी वेजी को पिछले मैच में खिलाया गया था, पाँच विकेट चटकाए थे, तो स्मॉल लीग के लिए ऑलराउंडर सेक्शन से बेस्ट रहेंगे। आर जे रॉयल की बात की जाए तो यह स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, बारह विकेट ले चुके हैं और आर चेज आठ विकेट। तो ये तीन प्लेयर आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। और बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग के लिए, तो जोसेफ दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, रियाज ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, के पॉल ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे और के एलियन, क्योंकि ये दोनों को पिछले मैच में खिलाया गया था नहीं, लेकिन दोस्तों बॉलिंग करने का मौका नहीं दिया गया था, पता नहीं दोस्तों ऐसा क्यों। लेकिन जो मैंने बताया रियाज और जोसेफ्स, ये दोनों आपको लिए ग्रैंड लीग में अच्छे मतलब भरोसे लायक प्लेयर हैं, क्योंकि विकेट तो चटकाए हैं लेकिन फिर भी इनको बहुत ही कम लोगों ने लिया हुआ है। क्योंकि दोस्तों अब बहुत ही अच्छा अच्छा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्मॉल लीग के लिए, इसलिए जोसेफ्स और रियाज को कोई प्रीफर नहीं कर रहा है। बात कर लेते हैं हम नीचे, तो नीचे मैकॉय नहीं खेलेंगे दोस्तों, एस पटेल को पिछले मैच में नहीं खेला गया था, विलियमसन को पिछले मैच में नहीं खेला गया था और यहाँ पर एलेना और पॉल को खिलाया गया था, लेकिन बॉलिंग करने का मौका नहीं दिया गया था। ये हो गई दोस्तों एसएलके की पूरी डिटेल स्टैट्स पूरे प्लेयर्स की। और बात कर लेते हैं बीआर की तरफ से, तो इधर से भी पिछले मैच में चेंजेस हुए, लेकिन सही होप को खिलाया गया दोस्तों और इनको बहुत ही शानदार जगह बैटिंग करने को भेजा गया और बहुत ही अच्छे फॉर्म में दिखे भी। बात कर लेते हैं यहाँ से बीआर की प्लेयर स्टैट्स की, तो मेयर्स ओपनिंग किए थे, लेकिन लास्ट के तीन मैचेस में दो मैच इनका अच्छा रहा। पिछले मैच में छः रन बनाने पाए, लेकिन मेयर्स आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए थोड़े रिस्की हो जाएंगे, लेकिन आपको मेयर्स को ग्रैंड लीग में जरूर लेना है। चार्ल्स दोस्तों स्टार्टिंग से ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं हर मैच में, तो आपके लिए बेस्ट रहेंगे कैप्टन के लिए, ग्रैंड लीग के लिए खास करके। सही होप दोस्तों मेरे हिसाब से इस मैच में कुछ करने वाले हैं, क्योंकि पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे। फिलिप्स की बात करें तो जब इनको पहले भेजा जा रहा था तो देख सकते हैं अच्छा परफॉर्मेंस था, लेकिन लास्ट के कुछ मैचेस में दोस्तों दो रन बनाए, फिर पिछले मैच में तो जीरो रन पर आउट हो गए। होल्डर दोस्तों पिछले मैच में अच्छा पोजीशन पर बैटिंग करने भी आए, बॉलिंग से भी एक विकेट चटकाए। रिफायर को नहीं खिलाया गया था दोस्तों, जे बिशोप्स आठ रन नॉट आउट। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए कौन से प्लेयर बेस्ट रहेंगे, तो ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे यहाँ से फिलिप्स और मेयर्स, ये दोनों को आपको ग्रैंड लीग में लेना है, और चार्ल्स, सही होप और होल्डर आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों अब यहाँ से बीआर की बॉलिंग लाइनअप के ऊपर, तो बीआर की बॉलिंग की तरफ से मोहम्मद आमिर और एन यंग, ये दो ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जो आपको मैच जिता सकते हैं ग्रैंड लीग में। मोहम्मद आमिर दोस्तों स्मॉल लीग में तो सभी लोग लेंगे, लेकिन आपको ग्रैंड लीग में भी इनको लेना है। एन यंग की बात की जाए तो आठ विकेट ले चुके हैं लास्ट के कुछ मैचेस में ही, और इन्होंने बहुत ही शानदार बॉलिंग किया, फिर भी इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं क्योंकि पिछले दो मैच से कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। लेकिन एन यंग दोस्तों बहुत ही शानदार बॉलर हैं, तो आपको एन यंग को ग्रैंड लीग में जरूर लेना है। और लिंटोट को पिछले मैच में खेला गया था लेकिन विकेट नहीं चटकाए, लेकिन लिंटोट और एन यंग आप लोग को ग्रैंड लीग में अच्छा पोजीशन दिलाएंगे। अब बात कर लेते हैं स्मॉल लीग के लिए, तो यहाँ से आमिर आपको लोग के लिए बेस्ट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। अगर रिफायर खेलते हैं तो रिफायर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, जेसन होल्डर को तो लेना ही लेना है। नीचे से बात की जाए तो जे बी सुप्स आप लोग के लिए थोड़े बहुत स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, और एन एन नर्स को खिलाया जाएगा तो ग्रैंड लीग के लिए। और एच वेल्स को पिछले मैच में खिलाया गया था जिन्होंने एक विकेट लिया था। तो दोनों टीम की तरफ से बहुत चेंजेस देखने को मिले थे पिछले मैच में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों की प्लेयर्स के ऊपर, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि एसएलके की तरफ से की प्लेयर रहेंगे Faf du Plessis, R Chase, Tim David, D Vazey और यहाँ से जे रॉयल। बीआर की तरफ से टीम डेविड, जे चार्ल्स और जे फिलिप्स, जी फिलिप्स और एन यंग और आमिर, जो कि मेरे हिसाब से इस मैच में आपको पॉइंट्स देने वाले हैं। तो इन सभी के इर्द गिर्द रहते ही आपको टीम बनानी है। अब बात कर लेते हैं Teams के ऊपर।
तो दोस्तों जो लोग भी अभी तक हमारी वीडियो देख रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपको पता है कि हमारा अभी दो चैनल है, तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोनों एक ही नाम से है अगर आप कोई सी भी चैनल पर देख रहे हैं। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम्स के ऊपर बात करेंगे, फिर ग्रैंड लीग की। तो उससे पहले मैं यहाँ पर कुछ बातें क्लियर कर दूँ कि जो लोग भी पूछते हैं कि आप फाइनल टीम कहाँ पर देते हैं अगर कोई भी प्लेइंग में बदलाव होते हैं, तो टेलीग्राम का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है। आईपीएल भी आने वाला है तो टेलीग्राम पर आप जल्द से जल्द ऐड हो जाइए। बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम के ऊपर। तो विकेट कीपर में हमारे पास दो ऑप्शन है, एंड्रू फ्लेचर और सही होप। स्मॉल लीग के लिए मेरे हिसाब से दोनों बेस्ट रहेंगे क्योंकि दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं। एंड्रू फ्लेचर पिछले मैच में जीरो रन पर आउट हो गए तो इनको केवल सत्तर परसेंट ही लोग लिए हैं, लेकिन स्टार्टिंग से ही इनका परफॉर्मेंस अच्छा ही रहा है। तो आप लोग के लिए एंड्रू फ्लेचर और सही होप दोनों स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहने वाले हैं। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो फैफ प्लेस को मैंने लिया है, जे चार्ल्स और टीम डेविड। मैं यहाँ से तीन बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ क्योंकि रन तो दोस्तों पिछले मैच में बना ही था, लेकिन विकेट जरूर मिले थे। तो दोस्तों रन तो पिछले मैच में बना ही था, लेकिन दोस्तों विकेट भी जरूर गिरे गिरे थे, तो इसलिए मैं ऑलराउंडर और बॉलर्स पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों ऑलराउंडर्स ऐसे होते हैं जो कि बॉलिंग और बैटिंग दोनों करते हैं। तो ऑलराउंडर मैंने आर चेस को लिया है, जेसन होल्डर और डी वेजी को मैंने लिया है। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ से जी फिलिप्स ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और के मेयर्स आप लोग के लिए खास करके, तो इन दोनों को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए। और बात करें बॉलिंग सेक्शन से तो मैंने आमिर को लिया है, जोसेफ्स को लिया और यहाँ से जे रॉयल को ले रहा हूँ। तो यहाँ से एन यंग हो गए, जे बिशुप्स हो गए, एल टॉट हो गए, ये सारे आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए रहेंगे। फिलहाल तो अभी स्मॉल लीग की टीम के ऊपर बात कर रहे हैं, फिर ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर बात करेंगे। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन है। कैप्टन की बात करें तो मैं आर चेस को बनाऊंगा वाइस कैप्टन जेसन होल्डर की, जेसन होल्डर को। तो ये हो गई दोस्तों हमारी स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो यहाँ से आर चेस को मैंने कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन जेसन होल्डर को, तीन मैंने विकेट कीपर, तीन मैंने बॉलर को लिया, तीन मैंने बैट्समैन को लिया, तीन ऑलराउंडर को, दो विकेट कीपर दोनों टीम्स की तरफ से लिया है। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन है। ग्रैंड लीग की बात करें तो यहाँ से मैंने सही होप को कैप्टन बनाया है और फैफ डुप्लेसिस को वाइस कैप्टन, क्योंकि जहाँ तक मुझे लग रहा है सही होप इस मैच में कुछ खास जरूर करेंगे। पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में थे, तो आप इनकी जगह पर फैफ डुप्लेसिस को भी कैप्टन बना सकते हैं एक और टीम में। यहाँ से मैं तीन बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, जे चार्ल्स को मैंने लिया, जी फिलिप्स को लिया है और यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने बॉलर्स पर ज़्यादा फोकस किया, खास करके बीआर के, क्योंकि बीआर के जो बॉलर्स थे पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किए थे। ऑलराउंडर की तरफ से मैंने दो ऑलराउंडर एसएलके की तरफ से लिया है और एक ऑलराउंडर बीआर की तरफ से, और दोनों टीम्स की तरफ से मैंने एक एक ओपनर को नहीं लिया, जैसे मैंने फ्लेचर को नहीं लिया है और मैंने मेयर्स को नहीं लिया है, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन पर मैंने ज़्यादा फोकस किया है। तो ये दोस्तों मेरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन है। फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और लाइक करना ना भूलिए। धन्यवाद दोस्तों।